राधिका और नवीन को आज तलाक के कागज मिल गए थे। दोनों साथ ही कोर्ट से बाहर निकले। दोनों के परिजन साथ थे और उनके चेहरे पर विजय और सुकून के निशान साफ झलक रहे थे। चार साल की लंबी लड़ाई के बाद आज फैसला हो गया था। दस साल हो गए थे शादी को, मगर साथ में छह साल ही रह पाए थे। चार साल तो तलाक की कार्यवाही में लग गए। राधिका के हाथ में दहेज के सामान की लिस्ट भी, जो अभी नवीन के घर से लेना था, और नवीन के हाथ में गहनों की लिस्ट थी, जो राधिका से लेने थे। साथ में कोर्ट का यह आदेश भी था कि नवीन दस लाख रुपए की राशि एक मुश्त राधिका को चुकाएगा। राधिका और नवीन दोनों एक ही टेंपो में बैठकर नवीन के घर पर पहुंचे। दहेज में दिए सामान की निशानदेही राधिका को करनी थी, इसलिए चार वर्ष बाद ससुराल जा रही थी। आखिरी बार बस उसके बाद कभी नहीं आना था। सभी परिजन अपने अपने घर जा चुके थे, बस तीन लोग ही बचे थे, नवीन, राधिका और राधिका की माताजी। नवीन घर में अकेला ही रहता था। माँ बाप और भाई आज भी गांव में ही रहते हैं। राधिका और नवीन का इकलौता बेटा जो अभी सात वर्ष का है, कोर्ट के फैसले के अनुसार बालिग होने तक वह राधिका के पास ही रहेगा। नवीन महीने में एक बार उससे मिल सकता है। घर में प्रवेश करते ही पुरानी यादें ताजा हो गई थीं। कितनी मेहनत से सजाया था इसको। राधिका ने एक एक चीज में उसकी जान बसी थी। सब कुछ उसकी आंखों के सामने बना था। एक एक ईंट से धीरे धीरे बनते घरौंदे को पूरा होते देखा, या उसने सपनों का घर था उसका। कितनी शिद्दत से नवीन ने उसके सपने को पूरा किया था। नवीन थका हारा सा सोफे पर पसर गया। बोला, ले लो जो कुछ भी चाहिए, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा। राधिका ने अब गौर से नवीन को देखा। चार साल में कितना बदल गया है। बालों में सफेदी झांकने लगी है, शरीर पहले से आधा रह गया है। चार साल में चेहरे की रौनक गायब हो गई। वह स्टोर रूम की तरफ बढ़ी, जहां उसके दहेज का अधिकतर सामान पड़ा था। सामान ओल्ड फैशन का था, इसलिए कबाड़ की तरह स्टोर रूम में डाल दिया था। मिला भी कितना था उसको दहेज। प्रेम विवाह था। दोनों के घर वाले तो मजबूरी में साथ हुए थे। प्रेम विवाह था, तभी तो नजर लग गई किसी की, क्योंकि प्रेमी जोड़ी को हर कोई टूटता हुआ देखना चाहता है। बस एक बार पीकर बहक गया था। नवीन हाथ उठा बैठा था उस पर, बस वो गुस्से में मायके चली गई थी। फिर चला था लगाने सिखाने का दौर। इधर नवीन के भाई भाभी और उधर राधिका की मां। नौबत कोर्ट तक जा पहुंची। न राधिका घर लौटी और न नवीन लाने गया। राधिका की मां बोली, कहाँ है तेरा सामान? इधर तो नहीं दिखता, बेच दिया होगा इस शराबी ने। चुप रहो मां। राधिका को ने जाने क्यों नवीन को उसके मुंह पर शराबी कहना अच्छा नहीं लगा। फिर स्टोर रूम में पड़े सामान को एक एक कर लिस्ट में मिलाया गया। बाकी कमरों से भी लिस्ट का सामान उठा लिया गया। राधिका ने सिर्फ अपना सामान लिया, नवीन के सामान को छुआ भी नहीं। फिर राधिका ने नवीन को गहनों से भरा बैग पकड़ा दिया। नवीन ने बैग वापस राधिका को दे दिया। रख लो, मुझे नहीं चाहिए, काम आएंगे तुम्हारी मुसीबत के टाइम में। गहनों की कीमत फिफ्टीन लाख से कम नहीं थी। क्यों? कोर्ट में तो तुम्हारा वकील कितनी दफा गहने गहने चिल्ला रहा था। राधिका बोलती है। तभी नवीन बोलता है, कोर्ट की बात कोर्ट में खत्म हो गई राधिका, और वहां तो मुझे भी दुनिया का सबसे बुरा जानवर और शराबी साबित किया गया है। यह सुनकर राधिका की मां ने नाक भौं चढ़ाई। राधिका बोलती है, नहीं चाहिए, वो दस लाख भी नहीं चाहिए। क्यों? कहकर नवीन सोफे से खड़ा हो जाता है। बस यूं ही राधिका ने मुंह फेर लिया था। इतनी बड़ी जिंदगी पड़ेड़ी है, कैसे काटोगी? ले जाओ, काम आएंगे। इतना कहकर नवीन ने भी मुंह फेर लिया और दूसरे कमरे में चला गया। शायद आंखों में कुछ उमड़ा होगा जिसे छुपाना भी जरूरी था। राधिका की माताजी गाड़ी वाले को फोन करने में व्यस्त थी। राधिका को मौका मिल गया। वो नवीन के पीछे उस कमरे में चली गई। वो रो रहा था, अजीब सा मुंह बनाकर, जैसे भीतर के सैलाब को दबाने की जद्दोजहद कर रहा हो। राधिका ने उसे कभी रोते हुए नहीं देखा था। आज पहली बार देखा, न जाने क्यों दिल को कुछ सुकून सा मिला, मगर ज्यादा भावुक नहीं हुई। सधे अंदाज में बोली, इतनी फिक्र थी तो क्यों दिया तलाक? मैंने नहीं तलाक तुमने दिया। दस्तखत तो तुमने भी किए, माफी नहीं मांग सकते थे? मौका कब दिया तुम्हारे घर वालों ने? जब भी फोन किया काट दिया। घर भी आ सकते थे, हिम्मत नहीं थी। राधिका की मां आ गई। वो उसका हाथ पकड़कर बाहर ले गई। अब क्यों मुंह लग रही है इसके? अब तो रिश्ता भी खत्म हो गया। मां बेटी बाहर बरामदे में सोफे पर बैठकर गाड़ी का इंतजार करने लगी। राधिका के भीतर भी कुछ टूट रहा था। दिल बैठा जा रहा था। वो सुन्न सी पड़ती जा रही थी। जिस सोफे पर बैठी थी उसे गौर से देखने लगी। कैसे कैसे बचत करके उसने और नवीन ने वो सोफा खरीदा था। पूरे शहर में घूमी तब यह पसंद आया था। फिर उसकी नजर सामने तुलसी के सूखे पौधे पर गई। कितनी शिद्दत से देखभाल किया करती थी। उसके साथ तुलसी भी घर छोड़ गई। घबराहट और बढ़ी तो वह फिर से उठकर भीतर चली गई। मां ने पीछे से पुकारा, मगर उसने अनसुना कर दिया। नवीन बेड पर उल्टे मुंह पड़ा था। एक बार तो उसे दया आई उस पर, मगर वह जानती थी कि अब तो सब कुछ खत्म हो चुका है, इसलिए उसे भावुक नहीं होना है। उसने सरसरी नजर से कमरे को देखा। अस्त व्यस्त हो गया है पूरा कमरा, कहीं कहीं तो मकड़ी के जाले झूल रहे हैं। कितनी नफरत थी उसे मकड़ी के जालों से। फिर उसकी नजर चारों ओर लगी उन फोटो पर गई जिनमें वो नवीन से लिपट कर मुस्करा रही थी। कितने सुनहरे दिन थे वो। इतने में मां फिर आ गई। हाथ पकड़कर फिर उसे बाहर ले गई। बाहर गाड़ी आ गई थी। सामान गाड़ी में डाला जा रहा था। राधिका सुन सी बैठी थी। नवीन गाड़ी की आवाज सुनकर बाहर आ गया। अचानक नवीन कान पकड़कर घुटनों के बल बैठ गया। बोला, मत जाओ, माफ कर दो। शायद यही वो शब्द थे जिन्हें सुनने के लिए राधिका चार साल से तड़प रही थी। सब्र के सारे बांध एक साथ टूट गए। राधिका ने कोर्ट के फैसले का कागज निकाला और फाड़ दिया और मां कुछ कहती उससे पहले ही लिपट गई नवीन से। साथ में दोनों बुरी तरह रोते जा रहे थे। दूर खड़ी राधिका की मां समझ गई कि कोर्ट का आदेश दिलों के सामने कागज से ज्यादा कुछ नहीं। काश उनको पहले मिलने दिया होता। दोस्तों, यह थी एक दिल को छू लेने वाली कहानी जो हमको बहुत कुछ सीखती है। प्रत्येक माता पिता की ख्वाहिश होती है कि उसकी संतान उनके सपनों को साकार करे, उनका आदर करे और उनका कहना माने।
इन बातों में मुझे माता पिता की कोई गलत मंशा नजर नहीं आती, लेकिन अति सर्वत्र वर्जयते। यदि माता पिता अपनी संतान से यह अपेक्षा करने लगें कि उनकी संतान की स्वयं की कोई इच्छाएं ही नहीं है, जैसा और जो भी वे कहेंगे उनकी संतान को वह ज्यों का त्यों मानना ही होगा, तो मेरे लिहाज से यह बात गलत होगी। वर्तमान में यह बात परिवारों के टूटने और बिखरने का बहुत बड़ा कारण उभर कर सामने आया है। कुछ माता पिता तो इस हद तक चले जाते हैं कि उनके बच्चों के दाम्पत्य जीवन में तलाक की नौबत तक आ जाती है। जिन बच्चों की शादी उन्होंने बड्डडी धूमधाम से की होती है, अपने अहंकार के कारण वे उस शादी को तोड़ने से भी पीछे नहीं हटते। यदि किसी कारण एलडी है कि अपने जीवन साथी से नाराज होकर अपने माता पिता को फोन करते हैं या अपने मायके आ जाती है, तो ऐसी अवस्था में बहुत से माता पिता लड़डिहाकी को समझाने की बजाय उसकी गलत बात का भी समर्थन करेंगे और अपने अहंकार को संतुष्ट करने के लिए दामाद को नीचा तक दिखाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ते। आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन जरूर दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को शेयर और लाइक जरूर कर दें। आपके एक लाइक से मुझे हिम्मत मिलती है कि मैं और भी अच्छे से कंटेंट पर काम करूं। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, तो कमेंट ज़रूर करें। आपका दोस्त Anil, सबका मंगल हो।